नमस्ते आप सभी को, आपका स्वागत है मेरे चैनल Durga Tarot में और मैं हूँ आपकी टैरो रीडर वैशाली शर्मा। देखते हैं कि काली माँ का आपके लिए क्या संदेश है। तो यहाँ है मोरालिटी, ग्रेटिट्यूड, तो यहाँ पर देखिए आपके एनर्जी में एक पर्सन की बहुत ज़्यादा ही एनर्जी चल रही है, ठीक है। अब आप शायद इस बात से अनअवेयर हैं, आपको नहीं पता है, पर ये जो इंसान है ये आपके बारे में बहुत ज़्यादा ही सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं और ये फिर अपने ही माइंड में कंफ्यूज हो जा रहे हैं और फ्रस्ट्रेशन अपने आप ही ओवर थिंकिंग से ये बिल्डअप कर रहे हैं। हम्म, तो ये इंसान कोई भी हो सकता है, आपकी फैमिली मेम्बर हो सकता है या कोई पास्ट का पर्सन हो सकता है, आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं या आपके वर्क प्लेस पर कोई हो सकते हैं, या ऐसे इंसान जिनसे रिसेंटली शायद आपकी कहीं मीटिंग हुई थी, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे ये समझना होगा कि ऐसा क्यों है, है ना, कि ऐसे इस फ्रस्ट्रेशन वाली एनर्जी में क्यों है और ये इंसान आपके बारे में क्यों सोच रहे हैं। क्योंकि ये इंसान आपकी पर्सनैलिटी को एनालाइज कर रहे हैं और बड़ी अलग हटके आपकी पर्सनैलिटी इनको दिखी है। मतलब आप ऐसे इंसान हैं ना कि आप शायद जो बाहर से दिखने में ऐसा लगता है कि आप बहुत ही ज़्यादा मासूम हैं या बहुत ज़्यादा ही ऐसा है कि कुछ आपके अंदर एक तरह से मैच्योरिटी नहीं है, या फिर आ, आप कहीं ऐसे हैं कि जहाँ पर आपको ज़्यादा कहते हैं ना एक्सपेंशन नहीं हुआ है। एक्सपेंशन मतलब जैसे जब अगर आपको कोई बाहर से जज करे तो आपको ऐसा दिखेगा बड़ा ही सिंपल सा, आ, मासूम सा, या जो कहते हैं ना एक ऐसा इंसान जो ज़्यादा मैच्योर नहीं है, है ना। तो इस इंसान को ऐसा लगता है कि आप तो बहुत ही ज़्यादा इमेच्योर हैं, नाकाबिल हैं और आपको सही गलत की समझ नहीं है। लेकिन जब ये बैठते हैं तो इनका मन इनको बार-बार ये याद दिलाता है कि आप कितने सही हैं। ये आपको बहुत ही ज़्यादा सही नज़र में देखते हैं, पर ये मान नहीं रहे हैं, मान नहीं पा रहे। मतलब इन ये अपने ही माइंड में डुअलिटी में फंसे हुए हैं, इनके माइंड में दो तरीके के जजमेंट चल रहे हैं आपके लिए।
ठीक है, अब लेकिन ये समझ नहीं आता है यहाँ पे कि ये इंसान आप पर इतना ज़ोर क्यों दे रहे हैं। ठीक है, पहली बात तो ये आपके जो एक लाइफ जीने का तरीका है कि आपके माइंड में एक तरह से बहुत समझदारी है, मॉरल वैल्यूज़ हैं कि भाई जो एक सही तरीका होता है लाइफ को जीने का और लाइफ को देखने का, दुनिया को देखने का बहुत ही ज़्यादा आपका एक मॉरल तरीका है, है ना, जो कि अलग हटके है बाकियों से, और वो आपका बहुत ही ज़्यादा एक अनअपोलोजेटिक है। अनअपोलोजेटिक मतलब कि आप उसमें ये नहीं देखते हैं कि इसमें कोई छल कपट है या फिर ऐसा है कि आपको किसी बात का गिल्ट होना चाहिए या शेम होनी चाहिए, है ना। तो आपके अंदर एक तरीके की शर्म हया या एक तरीके की घृणा नहीं है किसी चीज़ को लेकर, है ना। और इसके साथ साथ आपको बहुत ही ज़्यादा ग्रेटिट्यूड वाली एनर्जी में रहते हैं आप हमेशा की तरह। ग्रेटिट्यूड मतलब हमेशा आप छोटी-छोटी चीज़ों के लिए खुश होते हैं, छोटी-छोटी चीज़ों के लिए भगवान को धन्यवाद देते हैं, चाहे वो कुछ भी हो, है ना, चाहे वो छोटे-छोटे फूल हों, चाहे आपका खुद का ही ट्रांसफॉर्मेशन हो। इसके साथ ही वो देख पा रहे हैं कि आपने कितना कुछ बदला है अपने लिए, और इसके साथ-साथ वो ये भी देख रहे हैं कि आपकी लाइफ में चैलेंजेस भी बहुत आए हैं, है ना। देखो ये इंसान अगर आप, आपका करीबी है तो वो जानता है आपकी जर्नी आसान नहीं रही है, डिफ़िकल्ट रही है, ऐसे ऐसी परिस्थिति आई है जहाँ शायद आप पूरा ही अपने आप को खो देते या बिल्कुल डाउनफॉल आ जाता, लेकिन वहाँ से भी आपने बिना किसी के हेल्प के, सपोर्ट के अपने आप को उठाकर यहाँ तक लाया है। तो अगर ये आपका करीबी इंसान है तो आपको बखूबी जानता है, और अगर ये कोई ऐसा इंसान है, कोई न्यू पर्सन है या कोई पल भर की चंद मिनटों की या कुछ टाइम की आपकी इनसे इंटरेक्शन हुई है, तो इस इंसान ने आपके अंदर एक डेप्थ देखी है, मतलब आपके अंदर एक बहुत ही ज़्यादा अलग आपकी एक मौलिकता है, आपकी एक अलग से एक कहते हैं ना अंदर से आप ऐसे इंसान नहीं हैं जो बनावटी हों या जो सिर्फ और सिर्फ बातें, झूठी बातें बोल रहा हो या सिर्फ दिखाने के लिए कि कहते हैं ना जो सिर्फ शो ऑफ करने के लिए या अपने आप को एक वैसा दिखाने के लिए, अपने बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड दिखाने के लिए कुछ कर रहा हो, सुपीरियर दिखाने के लिए। आप ऐसे नहीं है, बल्कि आपकी जो बातें, आपकी पर्सनैलिटी है और जो आपका व्यक्तित्व है वो बहुत ही ज़्यादा एक ठोस है और गहरा व्यक्तित्व है। तो ये इंसान जो एक अगर आपको बाहर से देखा है तो ये जज कर, क्योंकि ये इंसान भी कहीं ना कहीं एक level of sense of understanding लगता रखता है, क्योंकि इस इंसान ने भी काफ़ी कुछ सुना है, देखा है, तो ये इंसान जानता है, इसका जजमेंट है कि कोई इंसान इतना ज़्यादा, अगर आपके जैसा इंसान सिर्फ खोखला या झूठा नहीं हो सकता। आपने भी बहुत कुछ देखा है, कहीं ना कहीं बहुत कुछ सहा है, तब जाके आपका ऐसा व्यक्तित्व बन पाया है। और उसके साथ साथ ये देख रहे हैं कि आप बड़े ही मस्त मौला टाइप के इंसान हैं। आपको ज़्यादा ऐसा नहीं है कि भाई कुछ चीज़ चाहिए तो चाहिए, आप ज़्यादा अटैच्ड नहीं हैं या एकदम जैसे ईगर होता है ना कि मतलब कि किसी चीज़ को लेकर कि बहुत ज़्यादा परेशान होना या लैक में रहना कि हाय ऐसा नहीं होगा तो क्या होगा। आप कभी पैनिक नहीं करते हो, आप बेचैन नहीं रहते, विचलित नहीं रहते, बल्कि आप काफ़ी ज़्यादा मैं देख सकती हूँ रिलैक्स्ड एनर्जी में हैं। और आपको क्योंकि अपने ऊपर विश्वास है, अपनी मेहनत पर कहीं ना कहीं विश्वास है और लाइफ आपको जिस डायरेक्शन में ले जा रही है आप उस पर चल रहे हैं। मतलब आप जो सफ़र आपने चूज़ किया है वो अपने आप से चूज़ किया है आपने, और आप अपनी मर्ज़ी का कर रहे हो, बड़ी ही प्राउड के साथ कर रहे हो, विश्वास के साथ कर रहे हो, है ना। उसमें कोई डाउट नहीं है आपके एक्शंस में, आपकी मेहनत में और आपकी चॉइसेस में, चाहे आप वो कोई भी चॉइस बना रहे हो, चाहे आपकी करियर चॉइसेस है या आपकी रिलेशनशिप चॉइसेस है या आपका मनी चॉइसेस है, या आप किसी चीज़ को ये देख रहे हो कि क्या चीज़ आपका साधन है या क्या आपको भाई और ज़्यादा आपको प्रॉफिट दे सकता है आपकी लाइफ में। तो क्या है, आप इस चीज़ को कभी भी अपने आपको ऐसा नहीं है कि कहीं आप अपने आप को अटकने दे रहे हो या कहीं ऐसा हो रहा है कि किसी और इन्फ्लुएंस में आके कुछ कर रहे हो, है ना। तो ये एक तरीके का वही है, एक जो फॉरवर्ड मूवमेंट एटीट्यूड है आपका, आप बस आगे बढ़ते जा रहे हो। उसके साथ साथ आपका एक जो कम्युनिटी में रहने का एक बॉन्ड है वो भी आपका बहुत अच्छा है। आप यहाँ पर आपके कुछ फ्रेंड्स होंगे, कम्युनिटी है जहाँ खास कर कि आप काम करते हैं, जो आपके भाई जी अगर आप स्टूडेंट हैं तो जो आपकी स्टडी ग्रुप है वो वो बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है और रिस्पेक्टेड है। आप लोग, आपका जो ग्रुप है वो उस पर सबकी नज़र है, है ना। और अगर आप कहीं जॉब कर रहे हैं तो जिस कम्युनिटी में आप काम कर रहे हैं वो कम्युनिटी में आपकी बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट है और आपकी इंटेलिजेंस की रिस्पेक्ट है। अब यहाँ इंटेलिजेंस का मतलब देखिए, अलग-अलग लेवल पर इंटेलिजेंस है, यहाँ पे सिर्फ वैसा एजुकेशनल इंटेलिजेंस की बात नहीं हो रही है। इंटेलिजेंस का मतलब ये होता है कि यहाँ पे एक चीज़ का समझ होना, किसी भी अगर कोई भी कोई भी अगर आपके सामने परिस्थिति है तो उसमें आप कैसे उससे जूझ रहे हो, क्या समझ रहे हो, क्या देख रहे हो। हो सकता है बहुत सी ऐसी बातें हैं जो कि दूसरे नहीं देख पा रहे हैं पर आप देख पा रहे हो, इसलिए आप अपनी लाइफ में ऐसे स्ट्राइड्स ले पा रहे हैं, ऐसे डिसीजन ले पा रहे हैं, ऐसे कदम उठा पा रहे हैं जो शायद लोगों ने सोचे भी नहीं हैं, है ना। इस वजह से ही आप इतना फ्री रह के अपने लिए डिसीजन, अपने लिए एक रास्ता निकाल पा रहे हो, अपनी चॉइसेस बना पा रहे हो। तो ये बात जो है ये इंसान को लग रहा है कि ऐसा कैसे हो सकता है, है ना। तो ये अपने एनर्जी, अपने माइंड में आपकी पूरी एक व्यक्तित्व को लेकर बहुत ज़्यादा ही थिंकिंग मोड में है। तो ये तो हो गया कि इस इंसान के कोई है ये इंसान। अब यहाँ पर देखते हैं कि आपके लिए क्या एडवाइस है कि आपको क्या करना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर देखते हैं आपके लिए क्या कार्ड्स आए हैं। यहाँ देखिए, सही बात तो ये है कि आपको इस वक्त अपने ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है। कोशिश करिए कि भाई चीज़ों को थोड़ा सा बाउंड्रीज़ में ही रखने दें, है ना। क्योंकि देखो आपको यहाँ पे ये समझना होगा कि हर पर्सनल बात किसी से शेयर नहीं करी जाती है। भले ये इंसान आपके बारे में ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, आपको सोच रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं, ठीक है, वो उनका खुद का होगा कि शायद वो आपके व्यक्तित्व से या आपकी पर्सनैलिटी से इम्प्रेस्ड हैं या कुछ सीखना चाहते हैं या ये समझना चाहते हैं कि एक इंसान ऐसे कैसे इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो सकता है अपनी चॉइसेस में, है ना। लेकिन यहाँ पे आपको ये समझना होगा कि आप अगर इस पोजीशन पे आज खड़े हैं इतना कॉन्फिडेंटली, इतना बिल्कुल उससे अपनी चॉइसेस को प्राउडली लेकर कॉन्फिडेंस के साथ, पूरे आत्मविश्वास के साथ, तो देखो यहाँ पे सीधी बात यह है, आपने भी बहुत कुछ देखा है, बहुत कुछ बदला है और बहुत आगे तक आए हैं और आपने बहुत कुछ हील भी किया है, है ना। एक तरीके से आपको अपने पास्ट से, पास्ट में जो भी हुआ है उसको लेकर शांति है, एक्सेप्टेंस है। लेकिन आपको ये समझना होगा कि आपने जो भी देखा है, सहा है, वो ज़रूरी नहीं कि आप इस इंसान के साथ शेयर करें, है ना, या इस इंसान को अपने पास्ट का हिस्सा बनाएं, क्योंकि आपको ये बहुत अच्छे से आ, समझ कर किसी को अपने पर्सनल बातों में या पर्सनल मैटर में इन्वॉल्व करना होगा जब आप को लगे कि हाँ ये इंसान आ, सही है या परमानेंट है अब ऑलमोस्ट, है ना। तो आपके लिए मैसेज यही है कि आपको इसमें परेशान पैनिक या कोई ऐसा नेगेटिव बात नहीं है या बहुत टेंशन वाली। बस यहाँ पे ये है कि आपको जल्दबाजी नहीं करनी है किसी भी चीज़ की, आप बस शांत रहें और अगर आप कुछ इनसे बात कर रहे हैं, इंटरेक्शन कर रहे हैं, तो कोशिश करिए कि आप अपनी बातें इनको या अपने जो आपके स्ट्रगल्स रहे हैं, परेशानियां रही हैं, अकेलापन रहा है, वो एकदम से शेयर ना करें, है ना। पहले थोड़ा समय लें, थोड़ी देख लें कि क्या ये इंसान सच में विश्वास के लायक है या नहीं। अपने आप को तब आप समझ कर आगे कदम बढ़ाइएगा। तो ये आपके लिए संदेश है।
और काली माँ का। और अगर आप हमारे चैनल से Personal tarot Reading और हवन सर्विसेज लेना चाहते हैं तो आप संपर्क कर सकते हैं। जो डिटेल्स हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हैं। और जैसा कि आप जानते हैं, सावन Hawan Bookings भी शुरू हो गई है और हमारे यहाँ अलग-अलग तरीके के वेरियस टाइप्स ऑफ हवन्स हैं, है ना। तो सहस्त्र नाम हवन्स भी है और मेजर माइनर हवन है। तो जो भी आप लेने चाहते हैं उसके लिए संपर्क करें। बाकी हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में।